हेलो एवरीबॉडी, आज के एपिसोड में बात करेंगे South Indian Bank के बारे में। यहाँ पे हमारे एक सब्सक्राइबर ने कहा था कि इसके बारे में बात करी जाए, तो चलो आज डिस्कस करते हैं South Indian Bank को। देखो, इसमें दो वर्टिकल्स हैं, एक फंडामेंटल वर्टिकल है और एक टेक्निकल वर्टिकल है। टेक्निकल बेसिस पे कुछ चीजें अलग नजर आ रही हैं, उसको डिस्कस करेंगे। बट शुरुआत करते हैं यहाँ पे समझ के कि मैक्रो सिनेरियो क्या चल रहा है। रेट कट्स आए, रेट कट्स के बाद में आपने देखा बैंक के अंदर बहुत अच्छी रैली आई। एक्सपेक्टेशन यही थी कि प्राइवेट बैंक्स के अंदर ज्यादा अच्छी रैली आएगी। क्यों ऐसे एक्सपेक्टेशन थे? बिकॉज पीएसयू बैंक्स के अंदर हमें ऑलरेडी एक रनअप देखने को मिल चुका था। तो यहाँ पे South Indian Bank के अंदर जब इनिशियली ब्रेकआउट आ रहे थे तो आपको टाइम याद होगा, वो तब का टाइम है जब पीएसयू बैंक्स के अंदर भी ब्रेकआउट आ रहे थे। South Indian Bank उन दिनों इस वजह से चल रहा था क्योंकि South Indian Bank का प्राइस जो है वो वैल्यूएशन के नीचे चला गया था। एंड दूसरी चीज यहाँ पर ये हुई थी कि सबको लग रहा था कि यार ये भी आठ दस रुपए का स्टॉक है, बैंक का स्टॉक है, खरीद लो। अच्छा, उसके बाद में क्या हुआ, मैनेजमेंट चेंज आए, मैनेजमेंट शिफ्टिंग आई, वो सारी चीजें हुई। बट अभी जो बैंक्स के लिए बड़ा इन्फ्लक्स आया है, जो इन्फ्लक्स आया है रेट कट्स के बाद में, और एक्सपेक्टेड है कि इस साल के एंड तक एक और रेट कट देखने को मिल सकता है, तो प्राइवेट बैंक्स के मैक्रो सिनेरियो अच्छे नजर आते हैं। वो एक चीज यहाँ पर आपको समझनी है। South Indian Bank के शेयर की बात करते हैं अगर हम लोग, तो यहाँ पे मार्केट कैप 6300 करोड़ के आसपास का है। प्राइस टू बुक यहाँ पर मेन देखेंगे वो वन के भी नीचे चल रही है इस समय स्टॉक के। एंड साथ ही में अगर आप यहाँ पर पेग रेशियो देखते हो तो पॉइंट वन सिक्स के आसपास में है। यहाँ पे लास्ट फ्यू इयर्स में प्रॉफिट ग्रोथ इंप्रूव हुई है कंपनी की। इनफैक्ट यहाँ पे कंपनी की सेल्स ग्रोथ भी इंप्रूव हुई है। लास्ट थ्री इयर्स की सेल्स ग्रोथ 5.64% के आसपास में है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो अल्टीमेटली हमको एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। वाइल फाइव इयर्स की ग्रोथ 4.61% के आसपास में है। तो डेफिनेटली यहाँ पे सेल्स इंप्रूव हो रही हैं। सेल्स पता है क्यों इंप्रूव हो रही है? क्योंकि इन्होंने फोकस किया है कॉर्पोरेट लेंडिंग की साइड पे ज्यादा। जो दूसरी बैंक्स है वो फोकस कर रही है रिटेल बैंकिंग की साइड पर ज्यादा। इस चीज को समझकर चलना, क्योंकि जितने भी बड़े डिफॉल्ट्स होते हैं, क्योंकि बड़े लोन दिए जाते हैं अल्टीमेटली कॉर्पोरेट्स को। देखो, इंडिविजुअल जो रिटेलर है वो बहुत सीधा आदमी है। आप किसी भी, आप इनफैक्ट अगर हम लोग यहाँ पे एक रिटेल इन्वेस्टर की बात कर रहे हैं, वो खुद भी लोन लेता है तो he is very sincere about it कि यार मुझे पेमेंट देनी है। और कोई वर्स्ट केस ही होता है कि वो बेचारा सच में ही नहीं दे पाया तो फिर नहीं दे पाएगा, अदरवाइज वो कभी भी पैसे लेता नहीं है, मारता नहीं है जैसे बोलते हैं। बट कॉर्पोरेट्स के केस में ये चीज होती है, तो इसको आप समझकर चलना। एंड, uh, ये तो प्रीवियसली हमने देखा भी है। खैर एनीवेज, अगर हम लोग यहाँ पर सेल्स की बात करें तो सेल्स ग्रोथ अच्छी है बिकॉज कॉर्पोरेट लेंडिंग की साइड पे फोकस ज्यादा है। यहाँ पर कंपनी का फाइनेंसिंग लेवल पे लॉस हुआ है, बट जैसा बैंक्स में हमेशा अदर इनकम रहते हैं उसके बेसिस पे इनके पास में प्रॉफिट रहा। 294 करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट रहा है यहाँ पे। रेवेन्यू की अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो रेवेन्यू के अंदर अगर आप देखें लास्ट थ्री इयर्स के अंदर एक अच्छा ग्रोथ देखने को मिला है। इनफैक्ट ट्रेलिंग 12 मंथ्स में भी अच्छी ग्रोथ है, वो एक चीज है। अभी मैं ग्रोथ की बात कर रहा हूँ, बट इसके बाद मैं आपके साथ में डिस्काउंटिंग की भी बात करूंगा। एनीवेज, यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न आपके स्क्रीन पर है। एफ आई आईज ने अपने स्टेक को कम किया है, डी आई आईज ने थोड़ा सा ऐड किया है। अच्छा देखो, अब मैं जो बात करना चाह रहा था इनिशियली South Indian Bank के अंदर, यहाँ पर चलते हैं।
आप ये देखिए, इसके अंदर ग्रोथ कब आने लगी है? 2022 के पीरियड के बाद में। एंड ग्रोथ कैसे आई है कि यहाँ से स्टॉक नौ रुपए का था, नौ रुपए के बाद में उसने बत्तीस रुपए के पीक को टच किया। For the sake of easiness यहाँ पे ट्वेंटी सेवन रुपीज का प्राइस पकड़ते हैं, थ्री एक्स का प्राइस होता है 2022 के बाद। फिगर्स को याद रखना। अब मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि वहां से देखो हम दो हज़ार, हम देखते हैं 2022 में कंपनी का ईपीएस कितना था, सत्रह सत्रह पैसे के आसपास था। अभी कंपनी का ईपीएस कितना है, चार रुपए के आसपास हो गया। तो यहाँ से जब कंपनी थ्री एक्स हुई थी तो ईपीएस जो है उसके अंदर एक मल्टी लेयर फोल्ड ग्रोथ थी, क्योंकि आप यहाँ से देख रहे हो ईपीएस सत्रह पैसे से बढ़ के तीन रुपए के आसपास हुआ है। तो ये चीज समझिए, क्योंकि बॉटम लाइन बहुत तेजी से इंप्रूव हुई है, बट अब उस तरीके की ग्रोथ यहाँ पर नहीं आ रही है। ये बड़ा फैक्टर आपको समझना है। तो ये जब जोन था ना, जब पचास पैसे के नीचे का भी ईपीएस चल रहा है स्टॉक का, तो आपको क्लैरिटी मिल रही है कि यार बैंक्स में इतना प्रॉफिट नहीं आ रहा है। बट इनिशियली जब बैंक वापस से प्रॉफिट की तरफ जाएगा तो आप देखेंगे कि ग्रोथ एकदम से बढ़ी। उसके बाद हुआ क्या, फाइनेंसिंग लेवल पे प्रॉफिट कम हुआ एंड यहाँ पे अदर इनकम का कंपोनेंट जो है वो बढ़ता हुआ नजर आया। इसमें भी दो चीजें होती है, एक्सेप्शनल आइटम नहीं है यहाँ पे, रेगुलर अदर इनकम से इनका जो है कंपोनेंट बढ़ा है। तो यहाँ पे जो नेट फाइनेंसिंग चल रही है उसमें कंपनी प्रॉफिट कम कर रही है, वाइल जो अदर एक्स्ट्रा सर्विसेज होती है उसमें बैंक पैसा बना रहा है। इस चीज को बहुत ध्यान से समझकर चलना। तो जो ग्रोथ आनी थी, जो सत्रह पैसे से तीन रुपए तक का जर्नी थी ईपीएस में, और जो तीन से चार रुपए की जर्नी है उसमें जमीन आसमान का फर्क है, जिसकी वजह से ग्रोथ जो है यहाँ पर होल्ड डाउन हुई है। अब देखो, जैसे हम लोग बात कर रहे थे चार्ट्स पे, तो चार्ट्स पे क्या होता है, इसको हटाना पड़ेगा एक बार। एनीवेज देखो यहाँ से पता चल जाएगा, इसमें अभी लॉगिन करना पड़ेगा, नेक्स्ट वाले वीडियो में कर लेंगे। बट चार्ट्स पे आप एक चीज समझो कि ट्रायंगल पैटर्न हमें यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है। अब ट्रायंगल पैटर्न यहाँ पे दिखा देते हैं, ये देखो यहाँ पे क्या है, एक ट्रायंगल पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, जिसके अंदर जो बेस सपोर्ट रीजन मिल रहा है वो लगभग चौबीस रुपए के आसपास मिल रहा है। तो चौबीस रुपए के लेवल से अगर ब्रेकडाउन आता है तो डेफिनेटली थोड़े से प्रॉब्लम्स बढ़ सकते हैं। बट इनिशियली अगर यहाँ से ब्रेकआउट आने लगता है तो देखो ब्रेकआउट इस जोन पर भी आया है, ब्रेकआउट यहाँ पर भी आया है, तो ऐसा मत समझना कि एकदम स्टोरी चेंज हो गई भैया खरीदो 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 बस ऊपर जाने वाला है, ऐसे बिल्कुल मत करना। वेट फॉर इट, यहाँ पे ब्रेकआउट आने दो, वॉल्यूम आने दो, डिलीवरी परसेंटेज को देखो, ये सारी चीजें कैचअप कर रही हैं, तो फिर देखो कि क्या यहाँ पे सत्ताईस अट्ठाईस रुपए के ऊपर क्लोजिंग मिल रही है। ऐसा तो नहीं हो रहा है जो चौबीस पे बाय कर रहे हैं वो अट्ठाईस पे उतनी जल्दी बेच के जा रहे हैं, क्योंकि फिर मोमेंटम शिफ्ट होगा। बट हाँ, चार्ट पे एक ट्रायंगल पैटर्न हमें यहाँ पे बनता हुआ नजर आ रहा है, वो एक फैक्टर है। इससे ब्रेकआउट ब्रेकडाउन दोनों चीजें इंडिकेट होती है। ये दो चीजें आपको यहाँ पर समझकर चलनी पड़ेंगी। With that said, I really hope you guys enjoyed this one. पसंद आया लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। कोई भी डाउट है feel free to ask it in the comment section below and I will see you guys in the next one.